video में आप लोगों को बताएंगे computer से related top 25 full form जो आपके सभी एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट सेलेक्ट किया गया है। तो आपसे छोटा सा रिक्वेस्ट है, video को लास्ट तक देखिएगा। और इस video का फर्स्ट पार्ट हम अपलोड कर चुके हैं, तो वो video अगर आप नहीं देखे हैं तो उस video का लिंक मिलेगा आपको डिस्क्रिप्शन में, वो भी video आप देख लीजिएगा। और ये सेकंड पार्ट्स होने वाला है और इसी तरीके के कई पार्ट्स में computer से related full form का video upload किया जाएगा। तो अगर आप मेरे चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल वाला आइकन जरूर दबा दीजिएगा। चलते हैं video की ओर। तो फर्स्ट फुल फॉर्म है basic, B A S I C. Basic का फुल फॉर्म क्या होता है? बेसिक का फुल फॉर्म होता है beginners all purpose symbolic instruction code. और ये बेसिक जो होता है वो हाई लेवल प्रोग्रामिंग भाषाओं का एक परिवार होता है। जब प्रोग्रामिंग सिखाया जाता है तो बिगनर्स को बेसिक ही सिखाया जाता है सबसे पहले। नेक्स्ट है यूएसबी। तो यूएसबी का फुल फॉर्म क्या होता है? तो यूएसबी का फुल फॉर्म होता है यूनिवर्सल सीरियल बस। और यूएसबी जो होता है वो एक डिवाइस से दूसरे डिवाइस को जोड़ने में मदद करता है और इससे डिजिटल डाटा को ट्रांसफ़र करने में मदद करता है। जैसे हम आपको बता दें, चार्जर और डाटा केबल तो सभी के पास होगा, तो जो चार्जर और डाटा केबल को जो ऐड करता है उसी को यूएसबी बोला जाता है। नेक्स्ट है इनियक का फुल फॉर्म क्या होता है? E N I A C का फुल फॉर्म क्या होता है? तो इनियक का फुल फॉर्म होता है electronic numerical integrator and computer. और इनियक जो था वो पहला इलेक्ट्रॉनिक डिजिटल कंप्यूटर था जिसमें प्रोग्रामिंग किया जाता था। नेक्स्ट है जे पी ई जी का फुल फॉर्म क्या होता है? तो जे पी ई जी का फुल फॉर्म होता है ज्वाइंट फोटोग्राफिक एक्सपर्ट ग्रुप। और जे पी ई जी जो है वो आमतौर पर जे पी जी के रूप में जाना जाता है। नेक्स्ट है एम पी ई जी का फुल फॉर्म क्या होता है? तो एम पी ई जी का फुल फॉर्म होता है मूविंग पिक्चर एक्सपर्ट ग्रुप। और ये एम पी ई जी जो है वो पिक्चर मूविंग जो बनाया जाता है उसी से रिलेटेड होता है। नेक्स्ट है के वाई सी। तो के वाई सी का फुल फॉर्म क्या होता है? तो के वाई सी का फुल फॉर्म होता है नो योर कस्टमर. इसका हिंदी होता है आप ग्राहक को जानते हैं। और ये जो है वो बैंकों से रिलेटेड होता है। नेक्स्ट है ई एम आई का फुल फॉर्म क्या होता है? तो ई एम आई का फुल फॉर्म होता है इक्वेटेड मंथली इंस्टॉलमेंट और इसको हिंदी में मासिक किस्त बोला जाता है। नेक्स्ट है पैन का फुल फॉर्म क्या होता है? जो पैन कार्ड होता है उसी का फुल फॉर्म यहाँ पे पूछा जा रहा है। तो पैन का फुल फॉर्म होता है परमानेंट अकाउंट नंबर, जो 18 साल के बाद पैन कार्ड बनाया जाता है। इसका हिंदी होता है अस्थाई खाता संख्या और पैन कार्ड में जो संख्या होता है वो 10 अंकों का होता है। नेक्स्ट है I F S C का फुल फॉर्म क्या होता है? जो बैंकों से रिलेटेड होता है I F S C code, तो उसी का फुल फॉर्म यहाँ पे पूछा जा रहा है। तो I F S C का फुल फॉर्म होता है इंडियन फाइनेंशियल सिस्टम कोड। और इसमें जो संख्या होता है वो 11 लेटर का होता है, 11 अंकों का होता है।
नेक्स्ट है पीएनजी का फुल फॉर्म क्या होता है? तो पीएनजी का फुल फॉर्म होता है पोर्टेबल नेटवर्क ग्राफिक्स और इसको आम भाषाओं में पिंग भी बोला जाता है। नेक्स्ट है पीएफटी का फुल फॉर्म क्या होता है? तो पीएफटी का फुल फॉर्म होता है पल्मोनरी फंक्शन टेस्ट, जो मेडिकल से रिलेटेड होता है और ये फेफड़े से संबंधित इसका जांच करवाया जाता है। नेक्स्ट है एलईडी का फुल फॉर्म क्या होता है? तो एलईडी का फुल फॉर्म होता है लाइट इमिटिंग डायोड। नेक्स्ट है आईसीयू का फुल फॉर्म क्या होता है? तो आईसीयू का फुल फॉर्म होता है इंटेंसिव केयर यूनिट और ये मेडिकल से संबंधित होता है। मेडिकल का वह डिपार्टमेंट जिसमें गंभीर मरीजों का इलाज किया जाता है। नेक्स्ट है डॉस। तो डॉस का फुल फॉर्म होता है डॉक्यूमेंट और इसको हिंदी में दस्तावेज बोला जाता है। नेक्स्ट है ओ एम आर का फुल फॉर्म क्या होता है? आप नाम भी सुने होंगे और आप देखे भी होंगे। ओ एम आर का फुल फॉर्म क्या होता है? तो ओ एम आर का फुल फॉर्म होता है ऑप्टिकल मार्क रीडर। आपको बता दें कि जो हम लोग एग्जाम देते हैं, जो रंगने वाला होता है गोल गोल, उसी को ओ एम आर शीट बोला जाता है। तो ओ एम आर का फुल फॉर्म होता है optical mark reader.
Next question है, जियो का फुल फॉर्म क्या होता है? जियो का फुल फॉर्म क्या होता है? तो जियो का फुल फॉर्म होता है joint implementation opportunity. Joint implementation opportunity जो हम लोग जियो यूज करते हैं सिम, उसी का फुल फॉर्म यहाँ पे है joint implementation opportunity. Next question है, कोविड नाइन्टीन का फुल फॉर्म क्या होता है? जो कोरोना वायरस है उसी का नाम है कोविड नाइन्टीन। तो कोविड नाइन्टीन का फुल फॉर्म क्या होता है? तो कोविड नाइन्टीन का फुल फॉर्म होता है सी ओ से कोरोना, वी आई से वायरस, डी से डिजीज और नाइन्टीन से टू थाउजेंड नाइनटीन। और ये लगभग 2019 के दिसंबर में पता लगाया गया था, चीन के वुहान शहर से सबसे पहले पता लगा था कोरोना वायरस, इसीलिए कोविड नाइन्टीन नाम दिया गया है। नेक्स्ट है ए डी सी ए का फुल फॉर्म क्या होता है? ए डी सी ए का फुल फॉर्म क्या होता है? तो ए डी सी ए का फुल फॉर्म होता है advance diploma in computer application. Advance diploma in computer application. और ये जो कंप्यूटर का जो कोर्स होता है वो डिप्लोमा में एडवांस कोर्स होता है ए डी सी ए, इसीलिए advance diploma in computer application इसका फुल फॉर्म होता है। और इस वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब भी करते चलिएगा। नेक्स्ट है पी टी ओ। पी टी ओ का फुल फॉर्म क्या होता है? तो पी टी ओ का फुल फॉर्म होता है प्लीज़ टर्न ओवर। पी टी ओ का फुल फॉर्म होता है प्लीज़ टर्न ओवर। जैसे आप एग्ज़ाम देते हैं तो क्वेश्चन पेपर में या फिर आपको आंसर शीट में आपको राइट साइड के कॉर्नर में लिखा हुआ रहता है पी टी ओ। पी टी ओ मतलब प्लीज़ टर्न ओवर, आप पेज को उलट सकते हैं, ऐसा लिखा हुआ रहता है। नेक्स्ट है बी सी ए का फुल फॉर्म क्या होता है? तो बी सी ए का फुल फॉर्म होता है bachelor in computer application, bachelor in computer application. जो आईटी क्षेत्र में अपना कैरियर बनाना चाहते हैं उनके लिए बी सी ए कोर्स बहुत अच्छा होता है और ये एक कंप्यूटर का बेसिक कोर्स होता है। नेक्स्ट है B I O S. B I O S का फुल फॉर्म क्या होता है? तो बी आई ओ एस का फुल फॉर्म होता है basic input output system, basic input output system. Next है एम सी ए का फुल फॉर्म क्या होता है? एम सी ए का फुल फॉर्म क्या होता है? तो एम सी ए का फुल फॉर्म होता है master of computer application, master of computer application. M C A course B C A करने के बाद किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है ईमेल और जीमेल का फुल फॉर्म क्या होता है? ईमेल और जीमेल का फुल फॉर्म क्या होता है? तो ईमेल का फुल फॉर्म होता है इलेक्ट्रॉनिक मेल और जीमेल का फुल फॉर्म होता है गूगल मेल। और ईमेल और जीमेल में हम वीडियो बना चुके हैं जिसका थंबनेल यहाँ पे है, आप जा कर के वीडियो देख सकते हैं। बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है ईमेल और जीमेल के बारे में जानना, इसलिए आप वीडियो देख लीजिएगा होम पेज को ओपन करके। नेक्स्ट क्वेश्चन है स्विफ्ट कोड का फुल फॉर्म क्या होता है? देखिए कोड तो कोड होता है, लेकिन स्विफ्ट का फुल फॉर्म क्या होता है और स्विफ्ट के साथ साथ कोड भी होता है, इसलिए स्विफ्ट कोड का फुल फॉर्म क्या होता है? तो स्विफ्ट कोड का फुल फॉर्म होता है society for world wide inter bank financial telecommunication. और स्विफ्ट कोड जो होता है आपको बता दें ये इंटरनेशनल ट्रांजेक्शन के लिए होता है। इंटरनेशनल ट्रांजेक्शन मतलब अंतर्राष्ट्रीय विश्व, विश्व स्तरीय, ठीक है। और ये विदेशों से पैसे मंगाने के लिए स्विफ्ट कोड की आवश्यक पड़ता है, तभी आपको खाते में ट्रांसफ़र होता है। जैसे कोई वेबसाइट के जरिए अगर कोई पैसा मतलब आता है, जैसे यूट्यूब हो गया या कोई भी वेबसाइट है उसके जरिए पैसा आता है तो उसको स्विफ्ट कोड की ज़रूरत पड़ता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है एल आई सी का फुल फॉर्म क्या होता है? एल आई सी का फुल फॉर्म क्या होता है? तो एल आई सी का फुल फॉर्म होता है लाइफ इंश्योरेंस। एल आई सी जो हम लोग जीवन बीमा कराते हैं उसी का फुल फॉर्म है। तो एल आई सी का फुल फॉर्म होता है लाइफ इंश्योरेंस। और ये वीडियो अब समाप्त होता है।